हम बात कर रहे हैं Refex Industries Ltd की। आज के दिन की बात करें तो स्टॉक में हमको पाँच परसेंट का अपर सर्किट हिट होते हुए नज़र आ रहा है। हमने इससे पहले वीडियो में लगातार डिस्कस करते आ रहे थे कि स्टॉक का ट्रेंड पॉजिटिव है, हायर हाई पैटर्न दिखा रहा है, हमको और तेज़ी दिखा सकता है। हमने अपनी लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था इमीडिएट टारगेट के तौर पर 160 के लेवल को, और कहा गया था कि 160 के लेवल को भी स्टॉक ब्रेकआउट करता नज़र आ सकता है। स्टॉक ने 160 के लेवल को ब्रेकआउट किया है। 163.50 पर स्टॉक हमको सर्किट में लॉक होते हुए नज़र आ रहा है। यहाँ से रिफेक्स की अभी और उड़ान बाकी है, आने वाले दिनों में और बड़े टारगेट यहाँ से हमको देखने के लिए मिल सकते हैं। उड़ान अभी बाकी है, थोड़ा सा इंतज़ार करना है। अगर स्टॉक रिजेक्शन लेकर गिरावट दिखा जाता है तो 160 का लेवल इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा। ब्रेकडाउन कर जाता है तो नेक्स्ट 154, 155 का लेवल और तगड़े सपोर्ट का काम करेगा। ये जो इसका हाई है, जहाँ जिस लेवल को स्टॉक ने ब्रेकआउट देकर हमको 163 तक के टारगेट दिखाए, 150 का लेवल रहेगा, तगड़ा और इम्पोर्टेंट सपोर्ट। यहाँ से और उड़ान अभी Refex इंडस्ट्रीज हमको दिखा सकता है आने वाले दिनों में। अगर बात करें टारगेट की तो आप इमीडिएट टारगेट का काम करेगा 168.40 का लेवल, इसको ब्रेकआउट कर जाता है तो नेक्स्ट टारगेट 170 का लेवल, और 170 के लेवल को भी स्टॉक ब्रेकआउट करता नजर आ सकता है। बात करें अगर 2022 की तो इस दौरान हमको स्टॉक ने 174 से लेके 180 के आसपास से 174 या 180 के आसपास से स्टॉक ने हमको रिजेक्शन दिखाया हुआ है। तो 174 और 180 के बिटवीन थोड़ी सी फ्रेश बाइंग को अवॉइड करना ठीक है। हमने जैसे डिस्कस किया कि 2020 में इस लेवल, लेवल से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया हुआ है, तो इसके तगड़े रेजिस्टेंस का काम करने वाला है 174 और 180 का जो लेवल है, इसके बिटवीन फ्रेश बाइंग अवॉइड करना ठीक रहेगा। अगर स्टॉक 180 के लेवल को ब्रेकआउट करके सस्टेन हो जाता है तो वैसी कंडीशन में फिर पोजीशन बनाई जा सकती है, फिर यहाँ से रिफेक्स हमको और बड़े टारगेट दिखा सकता है।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।